नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब, आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। एक बात बहुत साफ है कि जो घटना एक अपवाद के तौर पे शुरू होती है वह धीरे-धीरे भारतीय लोकतंत्र का नया नॉर्मल बनती जा रही है। मिसाल के तौर पे देखिए लिंचिंग, यानी भीड़ द्वारा हत्या। भीड़ द्वारा हत्या एक अपवाद था। 2014 से पहले शायद ही किसी ने सुना हो इतने बड़े पैमाने पर भीड़ उतर रही है, किसी एक व्यक्ति को मार रही है, उसका वीडियो बना रही है। और अब आप देखिए कि हमें अपने आसपास यह घटना बहुत नॉर्मल, बहुत सहजता से दिखाई देती है और बहुत ज़्यादा इससे आप और हम परेशान नहीं होते। शायद यह सबसे बड़ी चिंता का विषय है। अब देखिए, जिस तरह से हमने देखा कि दिल्ली के बिल्कुल बगल हरियाणा में पलवल में 22 साल के मुस्लिम नौजवान की हत्या होती है, राहुल खान की हत्या होती है, लिंचिंग होती है, उसके परिचित ही उसकी हत्या करते हैं, उसका वीडियो बनाते हैं और वीडियो में वे चिल्लाते हुए दिखाई देते हैं जहां वे कह रहे हैं हम हिंदू हैं और तू मुल्ला है। और आप देखिए कि इसके बाद का जो पूरा का पूरा सिलसिला है, जिस तरह से इस तरह की धर्म आधारित हिंसाओं का पूरा दौर है, उसमें एक और नाम जुड़ता है। इन तमाम चीज़ों पे तो हम बोलते हैं, लेकिन जो पंजाब में घटित हुआ, जिस तरह से हमने देखा कि पंजाब में amritsar में जो golden temple है, जो सबसे बड़ा गुरुद्वारा है, वहाँ पर वहाँ पर एक भारतीय नागरिक की हत्या होती है, सबके सामने होती है, पूरी भीड़ होती है और यह बताया जाता है कि वह बेअदबी कर रहा था, इसलिए वहां पर उसे पीट के मार डाला गया। और इसके महज 48 घंटे बाद kapurthala में भी एक और भारतीय नागरिक की हत्या होती है। सब कुछ सबके सामने होता है और amritsar या पंजाब में ये जो घटनाएं हो रही हैं, इसमें सबसे बड़ी खौफनाक चीज जो दिखाई दे रही है वह दिखाई दे रही है कि लिंचिंग पर जिस तरह की चुप्पी है, तमाम जो राजनीतिक दल हैं वहां पर इस पर बोलने को तैयार नहीं हैं। यह भारतीय लोकतंत्र के लिए गहरे शर्म की बात है। हमें चाहे वो पलवल में लिंचिंग हो रही हो, इससे पहले भीड़ द्वारा जो लिंचिंग है उसका हम विरोध करते हैं, ठीक उसी तरह से पंजाब में ये जो लिंचिंग की दो घटनाएं हुई हैं, इसका सभी को एक स्वर में कड़े शब्दों में उसकी न सिर्फ निंदा करनी बल्कि दोषियों की गिरफ्तारी और यह जो पूरा का पूरा सिलसिला चला हुआ है कि धर्म इतना फ्रेजाइल, इतना उसको संवेदनशील मुद्दा बना दिया गया है, जैसे मान लो किसी व्यक्ति के किसी चीज को छू लेने, कहीं घुस जाने पर पूरा का पूरा धर्म बहरा के गिर जाता है। यह जो पूरा माहौल बनाया गया है, यह जो भीड़ तंत्र तमाम धर्मों पे हावी हो रहा है, यह भारतीय लोकतंत्र के लिए, हमारी आपकी सभ्यता के लिए निश्चित तौर पर बहुत चिंतनीय है और इसकी कड़े शब्दों में निंदा, दोषियों के खिलाफ कार्रवाई और किसी भी तरह की लिंचिंग के खिलाफ बहुत मुखर स्वर का बोला जाना, सामने आना वक्त की मांग है। आखिर हमारी जो सरकार है, जिसे इतना बड़ा अकूत बहुमत हासिल है, यह किस बात से डरी हुई है? कोई चीज तो है जो इसे बहुत भीतर तक डरा रहा है, वरना अकारण ही नहीं है। कोई तो वजह होनी चाहिए कि वह अपने नागरिकों पर ही 360 डिग्री सर्विलेंस, निगरानी, पड़ताल करने पर उतारू है। इसी क्रम में मोदी सरकार ने संसद में आधार को voter i-card से जोड़ने वाला बिल पेश किया। अब जब voter i-card हमारा जुड़ जाएगा इस आधार नंबर से, तो सरकार के पास यह जानने का सीधा-सीधा तरीका हो जाएगा, मशीनरी हो जाएगी कि वह यह बता सके, जान सके कि इस इलाके के लोग, इस मोहल्ले के लोग, क्योंकि voter i-card के से तो आपकी शिनाख्त नहीं होती उस नंबर से, लेकिन आधार से आप किस इलाके में बस रहे हैं, आपकी किस जनजाति के हैं, ये सब शिनाख्त करने का, सबको पता करने का सरकार के पास पूरा का पूरा मैकेनिज्म है। जिस तरह से कांग्रेस के सांसद shashi tharoor ने कहा, बहुत स्पष्ट शब्दों में कहा कि यह लोकतंत्र की हार होगी, जिस तरह से आधार को जोड़ा जा रहा है, पूरा का पूरा मैंडेट हाईजैक किया जा सकता है, लोगों को डराया धमकाया जा सकता है कि आपके आधार से हमें पता चल जाएगा कि आपने किसको वोट दिया और आपको जो लाभकारी वेलफेयर स्कीम्स का लाभ मिल रहा है वह सब खत्म हो जाएगा।
देश की संसद ने आखिरकार आनन फानन में बहुत अहम बिल पास कर दिया। हमारे आपके मतदान के अधिकार को सीधे सीधे aadhar card से जोड़ दिया गया है और जो चिंताएं, जो आशंकाएं जताई जा रही थी वह तकरीबन सामने आ गई हैं कि 8 से 10 फीसदी मतदाताओं के ऊपर कभी भी गाज गिर सकती, यानी उनका नाम हटाया जा सकता है, जिसे हम बार-बार कहते रहे हैं कि लोकतंत्र का स्वरूप बदलने पर मोदी सरकार उतारू है। आज जिस तरह से बिना किसी चर्चा के सदन में इसे पारित किया गया, उसने इस आशंका को बहुत बड़ी जमीन दी है।
इसी क्रम में हमने बातचीत की वकील apar gupta से, जो बहुत लंबे समय से निजता संबंधी जो उल्लंघन हो रहा है, जो हमारी आपकी प्रिवेसी संबंधी जो उल्लंघन हो रहा है, उस पर काम कर रहे हैं। पूरे की पूरी जो लड़ाई कोर्ट में चली, सुप्रीम कोर्ट में चली, इस पूरे आधार को लेकर, उसका एक हिस्सा रहे हैं। आइए जानते हैं अपार किस तरह की चिंता हमसे साझा करना चाहते हैं।
मैं सबसे पहले आपसे जानना चाहूंगी कि ये जो कानून आ, सरकार लेकर आई है, आ, इससे सबसे बड़ा खतरा, आ, अगर आप हमें बहुत सहज सरल शब्दों में बताएं कि बतौर भारतीय नागरिक मैं, आ, मेरे ऊपर क्या खतरा है, मेरे जो वोट डालने के अधिकार है, जो सीक्रेट बैलेट की बात हम करते हैं कि गुप्त मतदान पर भारतीय लोकतंत्र खड़ा है, तो आधार से कैसे इस पर दिक्कत आएगी, क्या संकट होगा?
आधार को वोटर आईडी के साथ जोड़ने से दो बड़ी दिक्कतें आती हैं। सबसे पहली ये दिक्कत आती है कि बहुत सारे लोग जिनका नाम इलेक्टोरल रोल में है उनका नाम उससे निकाला जाएगा, और सरकार ने बोला है कि वोटर प्यूरिफिकेशन मतलब इलेक्टोरल रोल को सही तरीके से प्रिपेयर करने के लिए वो आधार जोड़ रहे हैं, पर आधार रिकॉर्ड में खुद ही बहुत बहुत सारी एरर्स होते हैं और वो सिटीजनशिप के बेसिस पे नहीं होती, मतलब नागरिकता नागरिकता के बेसिस पे नहीं होती, वो रेजिडेंसी के बेसिस पे होती है, कौन भारत में रह रहा है, नहीं ना कोई कि वो व्यक्ति की वो अगर भारत में रह रहा है वो भारत का कोई आ, मतलब आ, भारत का सिटीजन भी हो। तो बहुत बारी हमने ये भी देखा है कि आधार को जैसे जोड़ा जाता है कंपल्सरली, बहुत लोग जोड़ नहीं पाते अपना आधार सर्विसेज के साथ भी। तो इन दो तीन कारणों के वजह से बहुत लोगों के नेम नाम जो इलेक्टोरल रोल में है उनका जो अधिकार है वोट डालने का वो छीना जा सकता है। और ये हम पहले ही देख चुके हैं कि तेलंगाना में स्टेट इलेक्शन जब हुए थे दो तीन साल पहले तो करीबन 40 लाख लोगों के नाम क्योंकि आधार स्टेट इलेक्टोरल रोल से जोड़े गए थे उन, उनसे निकाले गए थे और बहुत सारे लोग जब उस दिन अपना मतदान देने गए तो वो दे नहीं पाए। और इस पे काफी न्यूज रिपोर्ट्स हैं, लोग देख सकते हैं। दूसरा जो बड़ा इसमें संकट आता है वो वोटर प्रोफाइलिंग की वजह से आता है, जिसकी वजह से अगर आप देखें आधार आपका बैंक अकाउंट से जुड़ा हुआ है, आपका मोबाइल नंबर से जुड़ा हुआ है, और वो बहुत लोगों जो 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 कम आयु की कैटेगरी में आते हैं, मतलब इकोनॉमिकली डिस्ट्रेस सेक्शन से जो आते हैं, वो सब्सिडीज बेनिफिट्स के लिए, ये तो मैंडेटरी है, ये राशन के लिए तो मैंडेटरी है ही। तो उसमें देखा जाता है कि पॉलिटिकल पार्टियां आधार डेटा चुरा लेती हैं और फिर उन लोगों को मैसेज भेजती है उनके मोबाइल फोन पे कि आप हमारी पार्टी के लिए वोट करिए। या पहले ही देख चुके हैं तमिलनाडु में। इसमें तो मद्रास हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने एक ऑर्डर भी पास किया है इसी साल, बोला है कि यूआईडीएआई जो आधार की अथॉरिटी है और इलेक्शन कमीशन को इसके अंदर देखना चाहिए। तो ये दोनों संकटें जो हैं, पहला आपका मतदान डालने का जो हक है और दूसरा जो इलेक्टोरल democracy में पॉलिटिकल पार्टियों को मॉडल कोड ऑफ़ कॉन्डक्ट का उल्लंघन नहीं करना चाहिए, लोगों को टारगेट नहीं करना चाहिए इंफॉर्मेशन जो अपने कोई भी सब्सिडी बेनिफिट के लिए, उन दोनों पे बहुत बड़ा संकट पड़ेगा। इसी के लिए ज़्यादातर विपक्षी पार्टियों ने मतलब करीबन सभी ने इस इस इसका विरोध किया है।
एक तरफ आधार को लेकर चिंता और वहीं दूसरी तरफ जम्मू कश्मीर को दोबारा से गर्म करने की तैयारी पूरे जोरों शोरों से हो रही है। परिसीमन आयोग की डीलिमिटेशन कमीशन की जो रिपोर्ट आई है, उसने बहुत बड़ा हंगामा खड़ा किया है जम्मू कश्मीर में। इस सर्दवादी को राजनीतिक रूप से गर्मा दिया है। तमाम दलों ने भाजपा को छोड़ दिया जाए, उसके अलावा तमाम दलों ने यह जो परिसीमन आयोग की सिफारिश है इसको सिरे से खारिज किया है और कहा है कि इस आयोग ने भाजपा के पुराने एजेंडे को लागू करने की कोशिश की है। अब आप देखिए कि जम्मू कश्मीर में जो पावर बैलेंस है, यानी जो राजनीतिक संतुलन है, वहाँ का जो समीकरण है, आबादी के हिसाब से जो है, उसमें जो घाटी है यानी कश्मीर, वहाँ पर सीटें ज़्यादा हैं, वहाँ का राजनीतिक प्रतिनिधित्व ज़्यादा रहा है, जम्मू का कम रहा है और लद्दाख का उससे कम रहा है। इसे बैलेंस करने की कोशिश, यानी जो हिंदू वोट जम्मू में है या लद्दाख में जिसे भाजपा एक बहुत समय से निशाने पे बनाने की कोशिश कर रही है, उसे दूसरे ढंग से पेश करने की कोशिश परिसीमन आयोग ने की है, जो बहुत लंबे समय से भाजपा का एजेंडा रहा है। अब आप को साफ साफ दिखाई दे रहा होगा कि यह परिसीमन आयोग कह रहा है, इसने 24 सीटों के बारे में बात की है, जिसमें सिर्फ जम्मू को 6 नई सीटें दी हैं और एक सीट घाटी को दी है। कुल मिलाकर 90 सीटें, जिसमें जम्मू के पास जो पहले 37 सीट्स थीं वह बढ़कर 43 हो जाएंगी, कश्मीर के पास 47। और बाकी के बारे में जो उन्होंने कहा है कि जो पीओके है वहां पर सीटें जाएंगी। यह जो पूरा का पूरा घटनाक्रम है, इसका विरोध बहुत तगड़ा हो रहा है और निश्चित तौर पर होगा। अब देखिए, हम आपके सामने कुछ तथ्य रख रहे हैं। 2011 की जनगणना के हिसाब से जो कश्मीर की आबादी है वह है 68.8 लाख, जबकि जम्मू की जो आबादी है वह है 53.5 लाख। और जो प्रस्ताव है उसके हिसाब से कश्मीर को यानी घाटी को मिलेंगी 47 सीट्स और जम्मू को 43 सीट्स।
ये जो पूरा का पूरा हिसाब किया गया है उससे यह साफ हो जाता है कि आबादी के हिसाब से यह परिसीमन नहीं किया गया और शायद सबसे बड़ी वजह है कि इसीलिए इसका बहुत तगड़ा विरोध है, क्योंकि यह जो सत्ता में हिस्सेदारी है आबादी के हिसाब से, जम्मू कश्मीर का पूरा का पूरा जो नेचर है अपने आप में, उसमें तब्दीली की कोशिश है, हस्तक्षेप की कोशिश है। इसीलिए हम पाते हैं कि एक तरफ जितनी राजनीतिक दल हैं जम्मू कश्मीर से जुड़े हुए या वहां से बाहर, सारे के सारे दल सिवा भाजपा के सारे लोग इसका कड़ा विरोध कर रहे हैं। इस मुद्दे पर हमने बातचीत करने की कोशिश की माकपा के नेता और वहां पर विपक्ष की एक अहम आवाज़ यूसुफ तारिगामी से। आइए देखते हैं कि यूसुफ इस परिसीमन आयोग की रिपोर्ट पर क्या कहते हैं।
डिलिमिटेशन कमीशन के बारे में ये कहा जा रहा है कि ऐसा करना ज़रूरी था। कई सर्कल्स में, कई कम्युनिटीज़ में बेचैनी थी, कुछ लोग नेगलेक्टेड थे। हमारा ये मानना है कि इसका एक क्राइटेरिया मुकर्रर है, वो पॉपुलेशन है, बेस लाइन सेंसस है 2011 का। अगर आप गौर से देखेंगे तो उस बेस लाइन को ही वायलेट किया गया। आज भी अगर उस बेस लाइन को माना जाए तो लाजिमी तौर पर कश्मीर के साथ जो नाइंसाफ़ी की गई, सात सीटों में से सिर्फ एक सीट का इजाफा हुआ, वो हद दर्जा गैर ज़रूरी ही नहीं बल्कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल, बल्कि जो कानून का दायरा बनाया गया है सेंसस के बुनियाद पर उसकी वायलेशन है। और इससे जाहिर है कि बीजेपी सरकार वो ये चाहती है कि कम्युनिटीज़ के अंदर और ज़्यादा भेदभाव बढ़ाया जाए और कश्मीर को जो आईसोर बना है बीजेपी के लिए, सरकार के लिए, आज से नहीं बहुत अरसे से उसे और ज़्यादा डिसएम्पावर किया जाए वहाँ के लोगों को। और आज ये भी कोशिश है इनकी तरफ से कि ये जो एसटीज एंड पहाड़ी स्पीकिंग है उनके अंदर भी दरार पैदा की जाए। इसी वजह से आज मीटिंग हो गई पीएजीडी की। हमने यहाँ फैसला किया कि ये जो प्रिलिमिनरी रिकमेंडेशंस हैं, इन, इनको बदल दिया जाना चाहिए, क्योंकि ये आईन के दायरे के अंदर नहीं, ये कानून के दायरे के अंदर नहीं। इससे जो प्राइम मिनिस्टर ने कहा था दिल की दूरियाँ और दिल्ली की दूरियाँ, वो कम नहीं होंगी, बल्कि हमें डर है और ज़्यादा बढ़ जाएँगे वो दूरियाँ।
इस तरह से हमें साफ दिखाई दे रहा है कि लोकतंत्र पर संकट बिल्कुल दूसरे ढंग से लाए जा रहे हैं। एक बहुत लंबी चौड़ी योजना है भारतीय लोकतंत्र के स्वरूप को बदलने की, और जिस समय देश इन तमाम ज्वलंत मुद्दों पर चर्चा करना चाहता है, देश की संसद चल रही है, विपक्ष उसमें हस्तक्षेप करना चाहता है, सवाल उठाना चाहता है, उस समय हमें दिखाई देता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश की संसद से नदारत हैं। कांग्रेस ने इसे मुद्दा उठाया। उसने कहा कि आखिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 20 नवंबर से लेकर 20 दिसंबर तक लोकसभा में क्यों नहीं आए, वह कहाँ हैं? हम और आप जानते हैं कि वह कहाँ हैं। वह इस समय उत्तर प्रदेश पर अपना पूरा का पूरा ध्यान लगा रहे हैं। मानो जो उत्तर प्रदेश का चुनाव है वह देश की लोकसभा का चुनाव हो रहा है। हमने देखा कि लंबे समय से प्रधानमंत्री खुद चुनाव की कमान संभाले हुए हैं उत्तर प्रदेश में, और उत्तर प्रदेश में एक के बाद एक, चाहे वह बनारस हो या प्रयागराज, हर जगह जितनी भी परियोजनाओं का, करोड़ों रुपए की परियोजनाएँ अचानक ही ठीक चुनाव से पहले खोल दी जा रही हैं। और इन तमाम चीजों में जो सबसे बड़ा चेहरा बने हुए हैं, विज्ञापन से लेकर हर जगह, वह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। शायद यह जो लोकतंत्र दूसरे ढंग से हमारे सामने चल रहा है, इसको समझना, देखना, सिर्फ निगाही बनाए रखना नहीं, अपने हक के लिए, अपनी निजता के लिए आवाज़ उठाना इस समय वक्त की मांग है, जिसे हम आपकी मदद के साथ NewsClick में करते रहते हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए NewsClick खोज खबर। शुक्रिया।